हेलो बच्चों, तो इस वीडियो में हम कर रहे हैं topic relations, class 11th exercise 2.2। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, ध्यान से सीखिए, सब कुछ समझ में आएगा। इससे पहले हम कार्टेशियन प्रोडक्ट कर चुके हैं और उसका और इसका आपस में गहरा संबंध है, रिलेशन है। देखिए क्या है। तो सपोज कीजिए मेरे पास एक सेट पी है, एक सेट क्यू है, और मैंने कहा भाई सेट पी में तीन एलिमेंट है A B C, set Q में पांच एलिमेंट है अली, भानु, बिनोय, चंद्रा, दिव्या। सेट पी के एलिमेंट्स का और सेट क्यू के एलिमेंट्स का अगर मैं कार्टेशियन प्रोडक्ट करूं, पी क्रॉस क्यू करूं, तो क्या होगा? तो ये होगा कि इसका पहला एलिमेंट ए है वो अली से एसोसिएट होगा, फिर वही एलिमेंट भानु से भी एसोसिएट होगा, बिनोय से भी एसोसिएट होगा, चंद्रा से भी एसोसिएट होगा, दिव्या से भी एसोसिएट होगा। सही बात है। इसके बाद जब ए सबसे एसोसिएट हो जाएगा, फिर बी अली से एसोसिएट होगा, भानु से एसोसिएट होगा, बिनोय से एसोसिएट होगा, चंद्रा से एसोसिएट होगा और दिव्या से भी एसोसिएट होगा। ठीक है, यही है कार्टेशियन प्रोडक्ट का मतलब। और फिर सी भी सबसे एसोसिएट होगा, तो थ्री और ये फाइव, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन एसोसिएशंस, यानी फिफ्टीन ऑर्डर्ड पेयर बन जाएंगे। ये था कार्टेशियन प्रोडक्ट। जब हम बात करते हैं रिलेशन की, तो होता क्या है, उसमें भी एसोसिएशन होता है। इस सेट के एलिमेंट इधर एसोसिएट होंगे, बट एक रूल को फॉलो करते हुए, एक नियम को फॉलो करते हुए। जैसे कि यहाँ पे हमने नियम बनाया कि ए एसोसिएट होगा उसी वर्ड से जो ए से स्टार्ट होगा, तो इसलिए ए अली से एसोसिएट हो गया। ऐसे ही बी उससे एसोसिएट होगा जो वर्ड्स बी से स्टार्ट होंगे, वो भानु और बिनोय से, और सी चंद्रा से एसोसिएट हो गया। दिव्या से एसोसिएट होने के लिए यहाँ पे कोई एलिमेंट ही नहीं है। तो जब under restriction, under a rule, इधर के एलिमेंट इधर के एलिमेंट से जुड़ते हैं, एसोसिएट होते हैं, तो वो रिस्ट्रिक्शन या वो रूल के द्वारा जुड़े गए एलिमेंट्स का पेयर, वो रिलेशंस कहलाते हैं। कितना अच्छा नाम दिया रिलेशन। अब देखिए, आप एसोसिएट किसी से भी हो सकते हैं, मिलजुल सकते हैं लोगों से, हाथ मिला सकते हैं, है ना, बातें कर सकते हैं, ये हो गया एसोसिएशन। पर हाँ, आप भाई किसको कहेंगे, आपका ब्रदर कौन है, वो एक रूल डिसाइड करेगा, करेगा कि नहीं। तो आप किसी राह चलते व्यक्ति को ऐसा नहीं कहेंगे कि ये मेरा भाई है, जनरली कह देंगे, पर उसको भाई तब कहा जाएगा, उसको आपका सगा भाई तब कहा जाएगा जब उसके और आपके बायोलॉजिकल पेरेंट्स सेम है। ट्रू। तो आप कहेंगे कि ये मेरा, ये लड़का मेरा भाई है या ये लड़की मेरी बहन है। तो रिलेशन नाम कितना सोच समझ के दिया है, वो भी under certain rule, certain circumstances आप एक पर्सन के साथ रिलेशन बनाते हैं, उसको एक रिलेशन का नाम दिया जाता है। इसी प्रकार यहाँ पर भी जब किसी रूल, किसी फार्मूले के अंडर कोई एलिमेंट दूसरे एलिमेंट से जुड़ता है, एसोसिएट होता है, तो उसको रिलेशन कहा जाता है। देखिए मैथ्स में कितना अच्छा नाम दिया है, रिलेशंस। बात क्लियर हो गई आपको अच्छे से। अच्छा, अब इसमें कुछ और टर्म्स हैं, और वो टर्म्स क्या हैं, जो ये पहला सेट है, इसके जो एलिमेंट्स हैं जो उधर एसोसिएट हुए, इन एलिमेंट्स को कहते हैं डोमेन, डोमेन एलिमेंट्स, इनका सेट कहलाता है डोमेन, राइट। जो बाद वाला पूरा सेट है, पूरा का पूरा ये जो क्यू है, इस पूरे सेट को कहा जाता है कोडोमेन, इस पूरे सेट को कहा जाता है कोडोमेन, ठीक है। कैपिटल सी से भी इसको डिनोट करते हैं और इसको कैपिटल डी से भी डिनोट किया जाता है। तो डोमेन और कोडोमेन, इतनी बात समझ में आ गई। अब आती है अगली बात, रेंज। रेंज क्या होती है? जो ये कोडोमेन सेट है ना बेटे, इसके अंदर आप देखिए ये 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 चार एलिमेंट्स एसोसिएटेड है। तो ये जो चार एलिमेंट्स हैं, इन चार एलिमेंट्स को कहा जाएगा रेंज, रेंज एलिमेंट्स, और जो इनके द्वारा सेट बनेगा उसको कहा जाएगा रेंज, रेंज सेट। ठीक है, तो रेंज क्या है? रेंज सिर्फ ये चार एलिमेंट हैं बाद वाली फैमिली के जिनका यहाँ पर एसोसिएशन हुआ है, इनको कहा जाता है रेंज। मेरी बात क्लियर हो गई? और जो ये पूरा का पूरा सेट है इस दिव्या को इंक्लूड करते हुए, इसको कहा जाता है कोडोमेन। और पहले वाले सेट के जो ये एलिमेंट एसोसिएट हुए हैं इन्हें डोमेन कहा जाता है। अभी और भी डेफिनेशंस हैं, धीरे धीरे करके आएंगी, देखिए। तो पहले तो डेफिनेशन रिलेशन की जो हमारी एनसीईआरटी में दी है, एक बार उस पर नज़र डाल लेते हैं, क्योंकि एनसीईआरटी से परफेक्ट दूसरी कोई बुक है ही नहीं। रिलेशन की डेफिनेशन है, a relation R from a non empty set A to non empty set B is a subset of Cartesian product A cross B. बिल्कुल सही बात है, ए क्रॉस बी में तो सारे केसेस हो जाते हैं, पर रिलेशन में कुछ लिमिटेड केसेस होते हैं, और वो जो लिमिटेड केसेस होते हैं वो ए क्रॉस बी का सबसेट होता है। सही बात है कि नहीं है? ए क्रॉस बी में तो मैंने बताया कितने केस होंगे, इस पर्टिकुलर केस की बात करें तो पंद्रह केस हो जाएंगे, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। पर हमारे रिलेशन कितने हैं? A Ali, B Bhanu, B Binoy, C Chandra. तो क्या ये सबसेट नहीं है कार्टेशियन प्रोडक्ट का? डेफिनेटली है। तो relation is a subset of Cartesian product. आगे क्या बताया, the subset is derived by describing a relationship between the first element and the second element of the ordered pair in A cross B. और ये जो एसोसिएशन होता है वो एक रिलेशन के अकॉर्डिंग होता है, एक रूल के अकॉर्डिंग होता है, ठीक है। फिर एक और बात कही है, the second element is called the image. तो यहाँ पे कहा है कि जो ये बाद वाले सेट के एलिमेंट्स है ना अली, ये इमेज है ए की, इसके लिए नाम दिया गया इमेज। और यहाँ पे एक बात नहीं लिखी है वो मैं बता देता हूँ, ये जो पहले वाले सेट का ये एलिमेंट है इसको कहा जाएगा प्री इमेज, प्री इमेज। तो अली ए की इमेज है और ए अली की प्री इमेज है। ऐसे ही भानु और बिनॉय बी की इमेज है और बी भानु और बिनॉय की प्री इमेज है। सी चंद्रा की प्री इमेज है, जो इस सेट के हैं वो प्री इमेज है और चंद्रा सी की इमेज है।
बात समझ में आ गई होगी आपको, ठीक है। तो एक तो ये हो गया। अब देखिए डोमेन मैंने आपको समझाया था, रेंज मैंने आपको समझाया था, वो भी देख लीजिए। The set of all first elements of the ordered pair in a relation R from a set A to set B is called domain. तो क्या कहा, ये जो ऑर्डर्ड पेयर बनेंगे A Ali, B Bhanu, B Binoy, C Divya, हम्म, इसमें जो ये पहले पहले वाले एलिमेंट है ए बी सी, ये हैं डोमेन एलिमेंट। और जो बाद बाद वाले एलिमेंट है अली, भानु, बिनॉय, चंद्रा, इनका सेट है रेंज। और कोडोमेन क्या बताया, ये पूरा का पूरा सेट बाद वाला इंक्लूडिंग दिव्या जो रेंज में नहीं है, तो इसको कहेंगे codomain. I hope definition clear हो गई है। और अब हम आगे बढ़ते हैं एक्सरसाइज 2.2 की तरफ। तो पहले हम देख लेते हैं इसके तीन क्वेश्चंस और बाकी के क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में डालेंगे, क्योंकि एक ही वीडियो में सब कुछ करेंगे तो लेंदी लगेगा आपको, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन क्या कहता है समझने के लिए देखते हैं। कहता है let A is 1 2 3 4 dot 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 14 तक एलिमेंट्स हैं, और रिलेशन क्या है, रिलेशन है एक्स वाई पेयर, यानी एक्स वाई से रिलेटेड होगा अगर थ्री एक्स माइनस वाई बराबर होगा ज़ीरो के, थ्री एक्स माइनस वाई बराबर होगा ज़ीरो के, और ये जो एक्स और वाई हैं, यानी ये जो डोमेन एलिमेंट और जो रेंज एलिमेंट है, प्री इमेज और इमेज है, ये दोनों एलिमेंट सेट ए को बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो देख लेते हैं, हाँ जी, तो सेट ए है 1 से लेकर 14 तक, जैसा कि क्वेश्चन में कहा गया है, 1 से लेकर 14 तक, और ये रिलेशन है three x minus y is equal to zero. अब नंबर्स के बीच में और कैसा रिलेशन होगा, वो तो भाई बहन मम्मी पापा नहीं होंगे ना, वहाँ पर रिलेशन फार्मूले के रूप में या डिविजिबिलिटी या डिफरेंस या मल्टीप्लाई कुछ ऐसा ही होगा। तो यहाँ से मैंने क्या किया, y को एक तरफ ले गया, थ्री एक्स को दूसरी तरफ रहने दिया। अब क्वेश्चन में कहा था कि एक्स वाई जो दोनों हैं वो सेट ए के एलिमेंट्स होने चाहिए, तो मैंने क्या किया, मैंने x लिया सेट ए से 1, राइट, x लिया सेट ए से 1, तो y कितना हो जाएगा, y हो जाएगा थ्री वन ज़ा थ्री, तो इनका ऑर्डर्ड पेयर बन गया 1 3। हम ऐसा भी कह सकते हैं कि 1 का रिलेशन 3 के साथ है, कौन सा वाला रिलेशन, कि three x minus y is equal to zero है, ये वाला रिलेशन। अब आप x की वैल्यू लीजिए 2, तो y की वैल्यू आ जाएगी थ्री टू ज़ा सिक्स, ठीक है, तो 2 का रिलेशन 6 के साथ हो गया। X की वैल्यू लीजिए 3, y की वैल्यू आ जाएगी थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री का रिलेशन 9 के साथ हो गया, और x फोर लेने पे y आ जाएगा 12। जब इन सारे ऑर्डर्ड पेयर्स को आप लिखेंगे एक सेट में तो ये कहलाएगा रिलेशन आर। ये रिलेशन की रोस्टर फॉर्म है या एलिमेंट फॉर्म भी कह सकते हैं, रोस्टर या एलिमेंट फॉर्म, ठीक है। अब बात करते हैं डोमेन की। डोमेन क्या होते हैं, इस ऑर्डर्ड पेयर में जो ये पहले पहले वाले एलिमेंट है इनको कहेंगे डोमेन। हाँ, एक और बात, बच्चे कहेंगे सर एक्स फाइव क्यों नहीं लिया, अगर एक्स फाइव ले लेते बेटा तो वाई कितना आता 15, वो 15 इस सेट में बिलोंग ही नहीं करता।
नहीं करता। तो जो फाइव आप कहना चाहते हैं उस फाइव के लिए कोई जोड़ीदारी यहाँ पर नहीं है, यानी उसका रिलेशन किसी के साथ बनेगा ही नहीं, तो फिर कैसे लिख सकते हैं उसको, उसको लिख ही नहीं सकते, ठीक है ना। तो डोमेन जैसा कि मैं कह रहा था कॉमा के पहले वाले एलिमेंट हो गए और रेंज कॉमा के बाद वाले हो गए, और कोडोमेन पूरा का पूरा सेट जो दिया होता है ये पूरा सेट कोडोमेन हो गया। कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ ईजी है। आगे बढ़ते हैं question number two. Question number two में कहा गया है define a relation on the set N of natural number. Set of natural number इसमें सेट है जिसपे हमको पूरा का पूरा रिलेशन बनाना है। और रिलेशन एक्स वाई के बीच में इस प्रकार है कि y बराबर है x प्लस फाइव के, और x क्या लेने हैं, x लेने हैं नेचुरल नंबर्स लेस देन फोर, चार से छोटे नेचुरल नंबर लेने, ठीक है। और इसको रोस्टर फॉर्म में लिख के दिखाइए, डोमेन भी बताइए और रेंज भी बताइए, दोनों बताने हैं आपको, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहली बात, क्योंकि रिलेशन आपको दिया हुआ है y equal to x plus five, तो हमने लिखा x की वैल्यू वन, चार से छोटा लेना है x और नेचुरल नंबर लेना है, तो x की वैल्यू वन ली तो y की वैल्यू आ गई सिक्स, तो वन सिक्स का रिलेशन बन गया, ठीक है। और फिर हमने x की वैल्यू ली टू, तो y की वैल्यू आ गई सेवन, तो टू सेवन का भी रिलेशन बन गया। और x की वैल्यू ली थ्री, तो y की वैल्यू आ गई थ्री प्लस फाइव एट, तो थ्री एट का भी रिलेशन बन गया। तीनों रिलेशन तैयार हैं, one six two seven three eight pair तैयार हैं। इनको जब आप सेट में लिखोगे तो वो रिलेशन कहलाएगा। डोमेन, डोमेन हो जाएंगे कॉमा के पहले वाले एलिमेंट वन टू थ्री, रेंज हो जाएगा सिक्स सेवन एट। और कोई कहता कोडोमेन क्या है, तो कोडोमेन है पूरी नेचुरल नंबर फैमिली, क्योंकि नेचुरल नंबर पे ही ये पूरा का पूरा काम हो रहा है, ठीक है। तो वो शुरू में बता देता है रियल नंबर है, नेचुरल नंबर है। पिछले क्वेश्चन में बताया कि ए की वैल्यू एक से लेकर चौदह तक है, वो आपका पूरा कोडोमेन हो जाता है, राइट। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में कह रहे हैं कि सेट ए है one two three five, set B है फोर सिक्स नाइन। डिफाइन कीजिए कि रिलेशन ए से बी तक इस प्रकार की एक्स वाई का रिलेशन तब होगा जब difference between x and y is odd, difference between x and y is odd where x belongs to A and y belongs to B, ठीक है, राइट इन रोस्टर फॉर्म, ठीक है। तो difference between x and y is odd, तो आप देखते हैं कि डिफरेंस ऑड कैसे आता है। देखिए बेटा, वन और फोर का डिफरेंस ऑड होगा, थ्री, राइट, वन फोर का पेयर बन जाएगा। वन और सिक्स का भी डिफरेंस ऑड होगा तो वन सिक्स का भी पेयर बन जाएगा। वन नाइन का डिफरेंस एट होगा जो कि ऑड नहीं है, तो इनका पेयर नहीं बन सकता, इसलिए सिर्फ वन फोर और वन सिक्स ही आपको दिख रहे होंगे। अब टू का पेयर किस किस के साथ बनेगा, टू फोर का डिफरेंस टू होगा जो इवन है, टू सिक्स का डिफरेंस फोर होगा जो इवन है, टू नाइन का डिफरेंस सेवन होगा जो ऑड है, तो ये भी करेक्ट है।
थ्री फोर ऑड है, थ्री सिक्स ऑड है, पर थ्री नाइन का डिफरेंस सिक्स होगा जो इवन है, तो वो पेयर भी हम नहीं बना सकते, ठीक है। आगे फाइव फोर ऑड है, फाइव सिक्स ऑड है, डिफरेंस ऑड है, और फाइव नाइन का डिफरेंस फोर आ जाएगा, तो वो भी पेयर हम नहीं बना सकते। तो पेयर जो हैं हमको बड़ी ही सोच समझ के बनाने, ठीक है। हो गया रिलेशन। अब इसमें अगर वो डोमेन कहता है तो वन टू थ्री फाइव और रेंज कहता है तो four six nine, right. Simple question है। तो इस वीडियो में इतना ही करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में बाकी के क्वेश्चन हम देख लेंगे। Bye bye.